आज जो है हम लोग जो सी एच एस या और अदर जो है कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे गए जो है प्रश्नों का सोल्यूशन करेंगे, ठीक है। तो ये चैप्टर जो है LCM and HCF का है, ठीक है। तो हम लोग समझेंगे जो है ऐसे क्वेश्चनों को कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन दिया हुआ कि the highest power of three which is a factor of nine, मतलब कि थ्री का जो है Highest power बताना है जो नाइन का फैक्टर होता है। नाइन का फैक्टर हमें निकाल लेते हैं। सबसे पहले जो है नाइन का फैक्टर क्या क्या होता है। फैक्टर का मतलब होता है गुणनखंड, यानी वे सभी संख्याएँ, ठीक है, जो नाइन को काट सकती है, डिवाइड कर सकती है। मतलब कि नाइन जो है किसके किसके टेबल में आता है, ये सभी फैक्टर कहलाते हैं, ठीक। यानी नाइन को कौन कौन सी ऐसी संख्या है जो डिवाइड कर सकती है, काट सकती है। तो नाइन को पहले वन होगा, फिर उसके बाद थ्री, फिर उसके बाद नाइन। अगर इसको जो है हम थ्री के पावर के रूप में लिखे तो थ्री तो थ्री के वन पावर में लिखाएगा, ये वन जो है थ्री के पावर जीरो पर पावर पर लिखा सकता है, ठीक है। नाइन को थ्री के पावर में टू लिख सकते हैं, मतलब थ्री का वैसा पावर बताना हाईएस्ट जो नाइन का फैक्टर हो, यानी पावर क्या हो जाएगा टू, जो कि ऑप्शन किसमें है तो टू में है। अगले प्रश्न में देखते हैं, दिया हुआ है कि जो है find the HCF of one thirty two, two zero four and two two eight, मतलब एक सौ बत्तीस, दो सौ चार और दो सौ अट्ठाईस का HCF क्या होगा। तो आप लोग सब, सबसे ईजी मेथड से भी निकाल सकते हैं, यानी बाई ऑप्शन से भी निकाल सकते हैं। देखते हैं कि तीनों को जो है कौन सा टेबल काट सकता है वो HCF हो जाएगा। तो देखते हैं ट्वेल्व जो है इसको भी काट सकता है, इसको भी काट सकता है और इसको भी काट सकता है। तो सबसे ईजी वे में जो है ट्वेल्व इसका HCF हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ए। फिर उसके बाद देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री में। क्वेश्चन नंबर थ्री में बोल रहा है कि GCD greatest common divisor होता है या Highest common factor, इसको जो है यानी ये HCF ही होता है। इसको हम लोग बहुत सारे तरीके से बोल सकते हैं, लार्जेस्ट कॉमन फैक्टर भी बोल सकते हैं, Highest common factor भी बोल सकते हैं, या greatest common factor भी बोल सकते हैं, या greatest common divisor भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं यहाँ पर एक नंबर दिया हुआ है, जैसे मतलब कि अलजेब्रिक एक्सप्रेशन में दिया गया है A plus B minus six पर पावर जो है six and A plus B minus C पर पावर जो है फोर दिया हुआ है। इसका मतलब कि जब भी HCF ऐसे जो है अलजेब्रिक एक्सप्रेशन का निकालेंगे तो सिंपल सा हम लोग जो इससे पहले फैक्टराइजेशन मेथड में भी देख चुके हैं, तो सिंपल सा दोनों जो है एक्सप्रेशन सेम सेम है और इसमें पावर सिक्स है और इसमें पावर फोर है। तो जब कभी भी HCF ऐसे पावर वाले नंबर्स का निकालना होता है या अलजेब्रिक एक्सप्रेशन का निकालना होता है तो सबसे लोवेस्ट जो पावर हो वाला होगा वही HCF हो जाएगा। मतलब लोवेस्ट पावर वाला यही है, ठीक है। A plus B minus C power four ये लोवेस्ट है, तो क्या हो जाएगा HCF यही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर किस में है तो डी में है, ठीक है। अगर इसका LCM पूछता तो Highest power इसका जो है LCM हो जाता, मतलब LCM अगर कहता इसका तो ये वाला हो जाता, ठीक है, पावर सिक्स वाला हो जाता। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर में, तो दिया हुआ कि the greatest common factor of monomials. Greatest common factor मतलब कि Highest common factor यानी HCF ही पूछ रहा है। मोनोमियल्स क्या होता है, मतलब वैसे पॉलिनोमियल्स जिसमें जो है केवल एक टर्म होता है, ना प्लस में हो ना माइनस में हो, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन या डिवाइड में हो सकता है, वह एक ही टर्म होगा। मतलब ये नाइन एक्स स्क्वायर है तो इसके बीच में कोई प्लस माइनस का साइन नहीं है, मतलब ये एक टर्म है। अगला देखते हैं, ये fifteen x square y square है, ठीक है, ये सिक्स एक्स वाई स्क्वायर है, यहाँ पर twenty one x square y square है, and six Y है। तो ये जितने भी है सब मोनोमियल्स है, मतलब कि इसमें एक टर्म है, ठीक है, ना प्लस में है ना माइनस में है। अब देखते हैं यहाँ पर इसका जो है HCF बताना है। तो HCF बताने के लिए सबसे देखते हैं कि सभी जो है टर्मों में, ठीक, जितने भी जो है यहाँ पर जो है दिए गए हैं, ठीक, पोलिनोमियल्स, तो यहाँ पर इसमें नाइन है, फिफ्टीन है, इसमें सिक्स है, इसमें ट्वेंटी वन है और इसमें सिक्स है। तो सबसे छोटा कौन सा है, तो सिक्स है। सिक्स के टेबल से सभी नहीं आएगा, लेकिन सिक्स का फैक्टर अगर करेंगे तो टू मल्टीप्लाई थ्री हो जाएगा, मतलब टू से तो नहीं जाने वाला, थ्री से सभी जो है टर्म चले जाएंगे, मतलब एक फैक्टर जो है हाईएस्ट कॉमन थ्री मिल गया, ठीक। और उसके बाद देख लेते हैं सभी में देखते हैं वाई, यक्स जो है सभी में मतलब यहाँ तक है, इसमें यक्स नहीं है, और वाई देखते हैं तो वाई जो है यहाँ तक है, लेकिन इसमें या वाई नहीं है, तो ना यक्स कॉमन होगा ना वाई कॉमन होगा। इसका मतलब कि जो इसका HCF हो जाएगा थ्री हो जाएगा, जो कि ऑप्शन में किसी में नहीं है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी, नॉन ऑफ दिस, यानी इसमें से कोई नहीं। यहाँ पर ध्यान देते हैं, अगर इस प्रश्न का जो है LCM पूछता तो सबसे पहले जितना भी जो है टर्म्स दिए गए हैं उसको यहाँ पर लिखते हैं, ठीक है। और इसमें जो है ध्यान देते हैं यहाँ पे, यानी पहले जो है नंबर का LCM निकालते हैं, तो नाइन, फिफ्टीन, सिक्स और ट्वेंटी वन, सिक्स का जो है LCM लगभग जो है सिक्स थर्टी आएगा। और इसमें जो है एक्स का Highest power कौन सा है, तो टू ही है, ठीक है। इसमें एक, इसमें जो एक है और सबसे ज़्यादा पावर एक ही है, मतलब दो है, तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। वाई का जो है सबसे पावर ज़्यादा क्या है, दो है, तो इसका जो LCM हो जाता है ये हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर जो है LCM निकालना है fifteen, eighteen, thirty six, one forty four का। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या कर लेते हैं कि सभी जो है नंबर्स का प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं। तो फिफ्टीन का हो जाएगा थ्री इंटू फाइव, एटीन का हो जाएगा टू इंटू थ्री पर पावर टू, सबको एक्सपोनेंट में तोड़ लेते हैं। थर्टी सिक्स का हो जाएगा टू पर पावर टू मल्टीप्लाई थ्री पर पावर टू, वन फोर्टी फोर का जो है प्राइम फैक्टराइजेशन हो जाएगा टू पर पावर थ्री फोर, सॉरी थ्री पर पावर टू, ठीक है। इसको अगर फैक्टराइज करें तो ऐसे कर सकते हैं। हमें क्या निकालना है, LCM निकालना है। तो LCM जो है इन चारों नंबरों का निकालना है। तो सबसे पहले यहाँ पर ध्यान देते हैं, सभी जो है एक्सपोनेंट यानी पावर के रूप में हो गया, तो LCM में क्या करते हैं हम लोग, Highest power को लेते हैं। तो टू जो है सबसे छोटा वाला है फैक्टर, तो टू का Highest power कितना है, फोर, तो मतलब कि ये जो है इसको लेंगे Highest power वाला को, फिर मल्टीप्लाई थ्री का देखेंगे तो इसमें वन पावर है, इसमें टू है, टू है और इसमें टू है, तो इसका मतलब थ्री पर पावर टू कॉमन हो रहा है, ठीक है। मतलब सबसे ज़्यादा वाला पावर लेते हैं हर जो है नंबर्स का। फाइव है, फाइव पर केवल एक पावर है, तो यही हो जाएगा। अब यहाँ से इसको जो है करें तो इसका जो मल्टीप्लाई एक सौ चौवालीस होएगा, पाँच से गुणा करेंगे तो पाँच चौके बीस, पाँच चौके बीस, दो बाईस, पाँच एक पाँच दो सात, मतलब कि सात सौ बीस होगा, जो कि ऑप्शन नंबर किस में है, तो डी में है। अगले प्रश्न में क्वेश्चन नंबर छः में चलते हैं हम लोग। इसमें जो है LCM निकालना है, two power three into three into five square multiply seven, फिर एक और नंबर दिया गया, ऐसे एक्सपोनेंट पावर में दिया हुआ है, फिर एक और यहाँ पर भी दिया हुआ है। तो सिंपल सा LCM निकालना है। तो LCM के लिए क्या करते हैं कि जो है सभी में जो है टू फैक्टर कॉमन है, यहाँ पर जो है हम लोग Highest power लेते हैं, तो टू पर पावर थ्री है यहाँ पे, यहाँ पर फोर है, यहाँ पर एक है, तो Highest power टू पर पावर फोर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद थ्री भी लेंगे, थ्री यहाँ पर एक पावर है, यहाँ पर टू पावर दो पावर है, और यहाँ पर जो है दो तीन का जो है तीन पावर है, मतलब कि Highest power थ्री है, तो इसको भी ले लेते हैं। फिर उसके बाद फाइव का लेते हैं, तो फाइव का यहाँ पर दो पावर है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर चार है, इसका मतलब फाइव का पावर फोर हो जाएगा, ठीक है। सेवन इसमें है और इसमें जो है सेवन का पावर टू है और इसमें सेवन नहीं है, लेकिन जो नहीं रहता उसको भी लेते हैं LCM है, तो सेवन पर पावर टू Highest power ये है, सेवन पर पावर टू ले मिलेंगे। और इसमें जो है इलेवन नहीं है, लेकिन इलेवन इसमें है, इलेवन इसमें नहीं है। LCM में क्या करते हैं कि सबको लेते हैं, तो इलेवन Highest power वन है तो इसको भी ले लेते हैं। और ऑप्शन में देख लेते हैं कि ऐसा जो है किस ऑप्शन में मिल रहा है, ठीक है। तो ऐसा जो है ऑप्शन नंबर सी में मिल रहा है, ठीक। इस क्वेश्चन का LCM हो जाएगा इतना, ठीक है। अगर इस क्वेश्चन में HCF पूछता तो HCF में क्या करते हैं कि लोवेस्ट पावर लेते हैं और सभी में मिलना चाहिए वही लेंगे। तो HCF अगर निकालना चाहे तो इस क्वेश्चन का जो है HCF हो जाएगा, देखते हैं यहाँ पर इसमें टू पावर थ्री है, इसमें टू पावर फोर है, इसमें टू पावर जो है एक ही है, इसका मतलब सबसे लोवेस्ट पावर यानी यही लेंगे। और थ्री पर पावर देखते हैं तीनों में जो है थ्री मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, तो तीनों में थ्री मिल रहा है, Highest power थ्री है, फिर उसके बाद लोवेस्ट टू, सबसे कम जो है एक पावर है, मतलब ये हो जाएगा, ठीक है, सबसे कम पावर लेंगे। अब उसके बाद फाइव सब में नहीं है, सब में भी है, हाँ है, यहाँ पर फाइव स्क्वायर है, यहाँ पर फाइव पर पावर एक है, यहाँ पर फाइव पर पावर फोर है, मतलब फाइव पर पावर एक लेंगे, ठीक है। और सेवन सब में नहीं मिल रहा है, इसमें नहीं है, इलेवन भी नहीं है, इसका मतलब कि अब छोड़ देंगे। HCF में क्या करते हैं कि तीनों में वही मिलेगा जो लोवेस्ट पावर वाला रहेगा, ठीक है, उसी को लेंगे तो वो HCF हो जाएगा, ठीक। चलते हैं अगले क्वेश्चन में हम लोग। अगले प्रश्न में दिया हुआ कि ratio of LCM and HCF of 270 and 405 is, मतलब कि इसका जो है रेशियो पूछ रहा है, तो इसका सबसे पहले LCM निकालते हैं दोनों का, तो दोनों का LCM हो जाएगा, ठीक है, एट हंड्रेड, यानी इन दोनों का जो है LCM आप निकाल सकते हैं, ठीक है। और इन दोनों का HCF जो हो जाएगा 135, मतलब 135। देखते हैं तो ये जो है 135 से कट जाएगा, ये एक बार में और ये जो है छः बार में, इसका मतलब रेशियो निकालें तो छः रेशियो वन हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर किस में है, तो ऑप्शन नंबर ए में है। अब देखते हैं हम लोग यहाँ पे LCM पूछ रहा है x power four minus one and x square minus one. तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसको फैक्टराइज करते हैं एक्स पावर फोर माइनस वन का, ठीक है, फैक्टराइज करते हैं तो ये जो है इसको लिख सकते हैं हम लोग एक्स पावर फोर को एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर माइनस वन। तो देखते हैं यहाँ पर से एक फार्मूला बन जाएगा A square minus B square. A की जगह पर क्या है, एक्स स्क्वायर है और बी की जगह पर वन है, तो ये तो जो है वन का स्क्वायर कितना हो करें तो ये जो है वन ही आएगा। इसका मतलब A square minus B square है, तो इसको लिख सकते हैं ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, ठीक है, A minus B into A plus B, ऐसे लिखा जा सकता है। फिर देखते हैं यहाँ पे, तो इसको भी ऐसे लिख सकते हैं, लेकिन छोड़ देते हैं क्योंकि अगले टर्म में देखते हैं यहाँ पर एक्स स्क्वायर माइनस वन है, ठीक है। तब यहाँ से कंडीशन देख लेते हैं, एक टर्म ये हो गया और अगला टर्म जो है एक्स स्क्वायर माइनस वन है, ये वाला टर्म, ठीक। अब इन दोनों का LCM चाहिए, तो LCM का मतलब होता है कि दोनों में क्या होना चाहिए, कॉमन फैक्टर होना चाहिए, और जो नहीं मिलता है वो भी लेना है। तो दोनों में ये मिल रहा है, मतलब एक्स स्क्वायर माइनस वन ये मिल रहा है, ठीक है, और एक्स स्क्वायर जो है ये भी जो है नहीं मिल रहा है, मतलब एक्स स्क्वायर प्लस वन ये नहीं मिल रहा है, तो इसको भी लेंगे। फिर इसको जो है सॉल्यूशन करेंगे तो ये बन जाएगा एक्स पर पावर फोर और माइनस वन, और ये क्या हो जाएगा, LCM हो जाएगा। लेकिन अगर जो है इसका HCF पूछता तो दोनों नंबर में, दोनों नंबर में जो है एक्स स्क्वायर माइनस जो वन है दोनों में मिलेगा, मतलब कि केवल एक ही जो है फैक्टर मिलेगा, इसलिए ये इसका HCF जो हो जाता, ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस वन हो जाता है। अंडरस्टैंड। तो समझते हैं हम लोग आगे वाले प्रश्न में। इस प्रश्न में दिया हुआ कि जो है HCF of two by three comma four by five comma जो है सिक्स बाई सेवन, मतलब कि एक तरह से ये फ्रैक्शन हो गया, और फ्रैक्शन का HCF निकालने के लिए फार्मूला हम लोग जानते हैं, ठीक है। तो होता है HCF ऑफ न्यूमरेटर, मतलब ऊपर वाला का न्यूमरेटर निकालेंगे और नीचे वाला का जो है LCM निकालेंगे, LCM ऑफ डिनोमिनेटर, यानी HCF निकालना तो ऊपर वाला का HCF और नीचे वाला का LCM, और LCM निकालना हो तो ऊपर वाला का LCM और नीचे वाला का HCF, ठीक है। लेकिन HCF पूछा तो ऊपर वाला का HCF देख लेते हैं, तो टू फोर सिक्स का जो HCF होगा टू होगा, टू देखते हैं ऑप्शन एक ही में है जो कि ऑप्शन बी हो जाएगा, और बनाना चाहें तो इस फार्मूले पे बना सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन में बोल रहा है कि LCM of two by three, four by nine and five by six, इसका LCM निकालना है। तो सिंपल सा तरीका है LCM निकालने के लिए, LCM ऑफ न्यूमरेटर, ठीक है, और HCF ऑफ डिनोमिनेटर, मतलब नीचे जो है डिनोमिनेटर का HCF निकालेंगे, ऊपर LCM निकालेंगे, LCM पूछेगा तब। तो सिंपल सा ऊपर का LCM निकाल लेते हैं, टू फोर फाइव का LCM क्या हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, जो कि ऑप्शन दो गो में दिख रहा है, ठीक है। नीचे का HCF निकालते हैं, तो नीचे का HCF क्या हो जाएगा, HCF three nine six का HCF क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि थ्री के टेबल से तीनों कटेगा। तो किसमें ऑप्शन नंबर बी में है। अब यहाँ देखते हैं जो है डेसिमल वाली संख्याओं का जो है LCM पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर इलेवन में। तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में बदलेंगे, तो पहले फ्रैक्शन में बदल देंगे। जीरो पॉइंट टू फाइव को लिख सकते हैं twenty five by hundred, zero point one को लिख सकते हैं वन बाई टेन, और जीरो पॉइंट वन टू फाइव को लिख सकते हैं one two five by thousand. अगर इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करें तो ये बन जाएगा पच्चीस से कट जाएगा दोनों, ठीक है, ये वन बाई फोर बन गया, ये नहीं कटने वाला, वन बाई टेन इसी तरह रहेगा। वन ट्वेंटी फाइव को जो है अगर इससे कटाएँ तो ऊपर वन बचेगा, नीचे एट बचेगा, ठीक है। हमें LCM चाहिए तो ऊपर वाला क्या चाहिए हमें LCM और नीचे वाला का HCF। वन वन का LCM क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा और नीचे का HCF चाहिए तो जो है फोर टेन एट का जो HCF होना चाहिए वो क्या होगा, टू होगा, क्योंकि टू के टेबल से ये तीनों कटेगा, ठीक है। तो वन बाई टू इसका जो है क्वेश्चन का LCM होगा, जो कि हमें जो है डेसिमल में चाहिए तो इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। तो डिवाइड करेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव होगा, ठीक है, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ऑप्शन नंबर डी में है। अगले प्रश्न में क्वेश्चन नंबर बारह में दिया हुआ कि जो है two numbers are in the ratio three ratio four if their LCM is one zero eight one hundred eight and their HCF will be. तो दो संख्या रेशियो में देता है तो HCF मान लेते हैं इसका जो है HCF क्या हो जाएगा, ठीक है, यक्स हो जाएगा। तो हम जानते हैं कोई भी दो संख्याओं का HCF निकालते हैं तो उस HCF से वो संख्या क्या होना चाहिए, मल्टीपल होना चाहिए। तो मान लेते हैं कि जो है ये मल्टीपल्स हो जाता है, ठीक है। पहला संख्या मान लेते हैं कि थ्री एक्स हो जाएगा और दूसरा जो संख्या क्या हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा, क्योंकि जो है HCF से वो मल्टीप्लाई होता है उन दोनों संख्याओं में। अब यहाँ पर समझते हैं, हम लोग जानते हैं कि first number multiply second number is equal to, हम जानते हैं HCF गुणे LCM होता है। तो HCF क्या हो जाएगा, यक्स माने हैं और LCM one zero eight यानी वन हंड्रेड एट दिया हुआ है। अब यहाँ से क्या करते हैं, देखते हैं इसका सॉल्यूशन करेंगे तो एक से एक कैंसिल हो जाएगा और तीन से ये चार गुणा होकर बारह, बारह से ये एक सौ आठ नौ बार में, मतलब एक्स बराबर क्या हो जाएगा नौ, यानी HCF इसका क्या हो जाएगा नाइन हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो सी में है। चलिए यहाँ पर देखते हैं हम लोग HCF and LCM of two two digit numbers are sixteen and four eighty respectively, the numbers are. अभी इससे पहले वाले प्रश्न में जानते हैं कि जो है HCF जो है दो संख्याओं का सोलह दिया हो, यहाँ पर चार सौ अस्सी दिया है। तो कोई भी दो संख्या का जो है HCF, उस HCF से दोनों संख्या क्या होती है, कटती है। तो देखते हैं HCF सोलह है तो सोलह से जो है कौन कौन इसमें कटती है, तो सोलह से जो है ये चालीस नहीं कटेगा, अड़तालीस कटेगा, तो ये दोनों कटनी चाहिए HCF से, ये आंसर नहीं होगा। सोलह से जो है ये नहीं कटेगा, ये भी नहीं कटेगा, जो कि ये भी ऑप्शन नहीं है। सोलह से ये कटेगा, ठीक है, सोलह चौके चौंसठ, सोलह पच्चीस अस्सी, ठीक। तो यहाँ पर देख लेते हैं ये दोनों कट रहा है, लेकिन यहाँ पर कंडीशन है, आप लोग जानते हैं कि दोनों संख्याओं का गुणनफल और बराबर होता है HCF गुणे LCM. यहाँ से चौंसठ और अस्सी को गुणा करने पर, ठीक है, और LCM और HCF को गुणा करने पर जो है ये बराबर देख लेते हैं हो रहा है कि नहीं हो रहा है। यहाँ पर जीरो, आठ से दो बार में आठ चौक बत्तीस, आठ छः अड़तालीस, तीन इक्यावन, और यहाँ से सोलह, सोलह आठ एक सौ अट्ठाईस, सोलह चौके चौंसठ, बारह छिहत्तर, जो कि ऑप्शन ये जो है फुलफिल नहीं कर रहा, तो ये भी नहीं हो सकता। ऑप्शन नंबर बचा एक ही को डी, आप लोग बना भी सकते हैं। फर्स्ट गुणे सेकंड, फर्स्ट नंबर गुणे second number is equal to होता है HCF गुणे LCM, इस पर जो है ये फुलफिल हो जाएगा, मतलब अस्सी गुणे जो है छियानवे को गुणा करेंगे तो इतना आ जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न में। The number of pair of positive integer where sum is 99 and HCF is 9। हम जानते हैं कि जो है HCF से वो दो संख्याओं का पेयर बनाना है, बताना है कितने जो है पॉजिटिव इंटीजर हो सकते हैं, ठीक, जिसका जो सम जो है 99 हो सकता है और उसका HCF क्या होना चाहिए, 9 होना चाहिए। तो 9 के टेबल वाला ही क्या होना चाहिए यहाँ पर नंबर बनने का, ठीक। जैसे मान लेते हैं एक संख्या नाइन एक्स है और एक संख्या जो है वाई है, इन दोनों का HCF क्या दिया हुआ है, 9 दिया हुआ है, तो इसका मतलब नंबर क्या बन सकता है, तो 9 से इन दोनों संख्याओं में गुणा होता है HCF से, तो ये नाइन एक्स बन जाएगा, एक नाइन वाई बन जाएगा। और क्वेश्चन में दिया कि इन दोनों का जो है सम कितना दिया हुआ है, 99। तो यहाँ से देख लेते हैं, सम जो है करेंगे तो 99 के बराबर होगा, यहाँ से 9 कॉमन हो जाएगा, तो 9 कॉमन होके, ठीक है, is equal to जो है 9 से ये 99 कट जाएगा 11 बार में, मतलब एक्स प्लस वाई बराबर कितना हो जाएगा 11। और 11 के बहुत सारे पॉसिबिलिटी बनेगा, मतलब कि वैसे दो संख्याओं को मानना है जिसको जोड़ने पर 11 बन सकता है, ठीक है। तो देख लेते हैं क्या क्या बनेगा, तो वन टेन बनेगा, टू और कितना बनेगा, टू नाइन बनेगा, ठीक है, और कितना हो सकता है, वन टेन बनेगा, टू नाइन बनेगा, थ्री एट बनेगा, ठीक है, फोर सेवन बनेगा और फाइव फाइव सिक्स बनेगा। तो इतने पेयर बन सकते हैं, मतलब टोटल पेयर कितने बने, 5 बने। तो ऑप्शन नंबर किसमें होगा, डी में होगा। एक इस प्रश्न में एक और तरीके से देख लेते हैं, जैसे मान लेते हैं कि दो नंबर का पेयर जो है जिसका सम जो है 99 आना चाहिए और उसका जो है HCF 9 आना चाहिए। HCF 9 है, इसका मतलब कि जो नंबर होनी चाहिए वो 9 का मल्टीपल होना चाहिए, यानी 9 का टेबल वाला होना चाहिए। तो कौन कौन हो सकता है, तो एक 9 होगा, एक 90 होगा, मतलब इनको जोड़ने पर क्या होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर 99 आ जाएगा और 9 का जो है ये HCF भी आ जाएगा। अगला देखते हैं, तो 18 हो जाएगा, 81 हो जाएगा, ठीक है, फिर उसके बाद 27 72 हो जाएगा, 36 63 हो जाएगा, ठीक है, 45 54 हो जाएगा। तो ये कितने पेयर बन रहे हैं, तो टोटल 5 पेयर बनेंगे, ठीक, जिनको जोड़ने पर 99 आ जाएगा और इनका HCF क्या आ जाएगा, 9 आ जाएगा। चलिए देखते हैं हम लोग आगे। अगले प्रश्न में दिया हुआ कि the LCM of two numbers is 4 times their HCF, the sum of LCM and HCF is 125, if one of the number is 100 then other number is. तो यहाँ पर बोल रहा है कि LCM जो है HCF का 4 गुना है। मान लेते हैं कि HCF जो है यक्स है, तो LCM क्या होना चाहिए, फोर एक्स होना चाहिए। और बोला है कि LCM और HCF का सम दिया हुआ है, HCF यक्स माने है और LCM फोर एक्स है, इन दोनों का सम 125 के बराबर है। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू कितना आना चाहिए, 25 आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान देते हैं, एक्स बराबर क्या आया है, 25 आया है, ठीक, तो 25 हो गया, ठीक, मल्टीप्लाई LCM कितना हो जाएगा, 25 चौके, यहाँ पर 25 का वैल्यू रखेंगे, एक्स का वैल्यू रखेंगे तो 100 आ जाएगा। तो ये हो जाएगा LCM मल्टीप्लाई HCF बराबर होता है फर्स्ट नंबर, ठीक है, गुणे सेकेंड नंबर। तो सेकेंड नंबर नहीं मालूम है, अदर नंबर निकालना है, तो यहाँ से देखते हैं 100 से 100 एक कैंसिल हो जाएगा, तो सेकेंड नंबर जो है कि इसके बराबर हो जाएगा, 25 के बराबर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो बी में है।
दिया हो कि smallest square number divisible by each of number fourteen, sixteen and twenty four, मतलब स्मॉलेस्ट स्क्वायर नंबर बताना है, ठीक, जो डिविजिबल होना चाहिए फोर्टीन से, ठीक है, सिक्सटीन से और ट्वेंटी फोर से। सबसे सिंपल सा जो है इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं और इसका LCM फाइंड करेंगे, ठीक है। तो सिक्सटीन को टू पर पावर फोर लिख सकते हैं, ट्वेंटी फोर को टू पर पावर थ्री मल्टीप्लाई, ठीक है, थ्री। अब यहाँ पर इसका LCM फाइंड करेंगे तो ये Highest power केवल लेंगे, टू पर power four multiply three multiply seven, जो नहीं मिलता उसको भी लेते हैं। इसका मतलब ये LCM हो गया। और यहाँ से स्मॉलेस्ट स्क्वायर नंबर चाहिए, जो कि स्क्वायर नंबर के लिए क्या होना चाहिए कि पेयर के रूप में जो है यहाँ पर फैक्टराइज होना चाहिए। तो टू जो है पेयर के रूप में दो ठो मिल रहा है यहाँ पे, टू पर पावर फोर है, इसका मतलब ये ऑलरेडी पेयर में है। थ्री जो है पेयर में नहीं है, इसका मतलब कि इसमें, ठीक है, थ्री से मल्टीप्लाई एक और करेंगे फिर सेवन से करेंगे, इसका मतलब कि पेयर बनाने के लिए, स्क्वायर नंबर बनाने के लिए जो है इसका पेयर ज़रूरी है। तो जो स्मॉलेस्ट स्क्वायर नंबर बनेगा तो टू पर power four three square seven square होगा। अगर इसको गुणा करें तो सोलह नौ, ठीक है, ये उनचास, तो गुणा करें तो सोलह नौ एक सौ चौवालीस, ठीक है, एक सौ चौवालीस में उनचास का गुणा करें तो नौ चौके छत्तीस, ये जो है सत्तर छप्पन होगा, ठीक है, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ए में है। यहाँ पर दिया हुआ कि smallest positive integer when it is divided by seven nine and eleven leaves remainder one two three respectively. मतलब कि स्मॉलेस्ट पॉजिटिव इंटीजर बताना है जो सेवन से डिवाइड करने पर वन रिमाइंडर बचेगा, नाइन से जो है डिवाइड करने पर टू रिमाइंडर बचेगा और इलेवन से डिवाइड करने पर थ्री रिमाइंडर बचता है। तो बाई ऑप्शन जो है हम लोग चेक कर लेते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए को लेते हैं तो सेवन से अगर डिवाइड करें इसमें टू हंड्रेड एटी वन में तो रिमाइंडर बचेगा वन, ठीक है, नाइन से डिवाइड करेंगे, ठीक, तो रिमाइंडर बचेगा जो है दो बचेगा और इलेवन से डिवाइड करें तो ग्यारह दूना बाईस, छः बचेगा, ग्यारह पाँच पचपन, ठीक है, छः बचेगा, जो कि जो है आंसर इसको जो है क्वेश्चन को सेटिस्फाइड नहीं कर रहा है, इसका मतलब ऑप्शन ए नहीं हो सकता है। ऑप्शन बी को चेक कर लेते हैं तो सेवन से करेंगे डिवाइड तो रिमाइंडर जो है वन बच रहा है, ठीक है, सेवन से अगर डिवाइड करते हैं तब, और नाइन से डिवाइड कर लेते हैं तो यहाँ से नौ त्रि सत्ताईस, सात नौ आठ बहत्तर, यानी नाइन से अगर करें तो रिमाइंडर दो बच रहा है, ठीक है, इलेवन से अगर डिवाइड करें तो इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, वन बचेगा, ठीक है, फोर्टीन, इलेवन जा इलेवन वन जा इलेवन, हाँ यहाँ पर जो है इलेवन रिमाइंडर थ्री बच रहा है, मतलब कि इस क्वेश्चन का सेटिस्फाइड कर रहा है, ठीक, जो कि ऑप्शन नंबर जो है करेक्ट कौन सा होगा, तो ऑप्शन नंबर बी होगा। चलिए देखते हैं हम लोग अगले प्रश्न में दिया कि the smallest square number divisible by each of the numbers eight nine and ten is. तो हमेशा याद रखना कि स्मॉलेस्ट जो स्क्वायर नंबर होना चाहिए, ठीक, वो एक परफेक्ट स्क्वायर निकालना है हमें।
तो इसमें जो है सेवन हंड्रेड ट्वेंटी जो है ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, थ्री हंड्रेड सिक्सटी जो है ये भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, और डी जो है ये भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है। तो सिंपल सा जो है ये ऑप्शन नंबर सी बचेगा, ठीक है। इसको फाइंड करने के लिए क्या करते हैं कि इन तीनों का LCM निकालेंगे और देखेंगे इसका जो है फैक्टराइज पेयर के रूप में है कि नहीं है। तो एट को हम लोग लिख सकते हैं दो पर पावर तीन, ठीक है। नाइन को लिख सकते हैं थ्री स्क्वायर और टेन को लिख सकते हैं हम लोग टू इंटू फाइव। तो देखते हैं यहाँ पे टू पर पावर जो है टू का जो है Highest power LCM देखते हैं तो Highest power कौन सा हो जाएगा, थ्री। थ्री का जो है पावर टू है और फाइव का जो है अकेले है। तो हमें जो है इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए पेयर चाहिए, तो टू पर पावर थ्री इसका मतलब पेयर नहीं बनेगा, एक और टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और इसमें थ्री का जो है ऑलरेडी जो है स्क्वायर है, इसका मतलब ये पेयर के रूप में है, और फाइव का जो है पेयर नहीं है तो इसको भी पेयर से एक पाँच से गुणा करना पड़ेगा। मतलब कि इसका जो है परफेक्ट स्क्वायर नंबर बन जाएगा टू पर power four multiply three square multiply five square, ठीक है। तो यहाँ से जो है सोलह अगर गुणा करें तो थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड होगा, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, सी में है। अब जो है हम लोग उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन में देखेंगे तो ये पॉलिनोमियल्स का जो है एक्सप्रेशन यानी व्यंजक का दिया हुआ है, ठीक है। LCM और HCF जो है दो एक्सप्रेशन का दे चुका है, मतलब LCM बराबर दे चुका है x square plus six x plus eight into x plus one, HCF दे चुका है एक्स प्लस वन। यहाँ से इसमें से वन जो है एक्सप्रेशन दे चुका है, मतलब एक नंबर दे चुका है, कौन सा है, तो x square three x plus two है, ठीक है। हमें दो सेकेंड निकालना है यानी अदर निकालना है, ठीक है। अदर क्या होगा, तो हम लोग जानते हैं यहाँ पर दो गो एक्सप्रेशन भी पूछ दिया हुआ है और LCM HCF भी दो गो एक्सप्रेशन का दे चुका है। तो हम लोग जानते हैं कि फर्स्ट नंबर मल्टीप्लाई होता है सेकेंड नंबर बराबर होता है LCM गुणे HCF। तो हमें सेकेंड चाहिए, तो सिंपल सा LCM गुणे HCF ऊपर हो जाएगा, डिवाइड क्या हो जाएगा बाई फर्स्ट नंबर। तो यहाँ से जो हम लोग निकाल सकते हैं, तो सिंपल सा LCM क्या है, तो x square plus six x plus eight into x plus one, और HCF क्या दिया हुआ है, HCF दिया हुआ है एक्स प्लस वन दिया हुआ है। बटा में क्या हो जाएगा, तो बटा में जो है वन एक्सप्रेशन हो जाएगा x square plus three x plus two. अब यहाँ पर ध्यान देते हैं, इसको जो है फैक्टराइज करेंगे तो x square plus six x plus eight को फैक्टराइज करेंगे तो ये बन जाएगा, ठीक है, आठ को ऐसे दो फैक्टर में तोड़ेंगे तो दो चौके जो है आठ हो जाएगा और जोड़ने पर दो चार और छः हो जाएगा। तो इसका मतलब एक एक्सप्रेशन बनेगा एक्स प्लस टू, इसका फैक्टर बनेगा, और एक बनेगा एक्स प्लस फोर, फिर इंटू आगे जो दिया हुआ है इसको भी लिखा जाएगा एक्स प्लस वन बटा में x square plus three x plus two है, इसको अगर फैक्टराइज किया जाए तो ये बन जाएगा x plus one into x plus two. अब यहाँ से ध्यान देते हैं, ऊपर में x plus two x plus two cancel, यहाँ से x plus one x plus one cancel, अब यहाँ से बच गया x plus four into x plus one. अगर इसको जो है फैक्टराइज को मल्टीप्लाई करें, ठीक है, तो यहाँ से बनेगा x square plus five x plus four, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ऑप्शन नंबर जो है ए में है, ठीक है। अब देखते हैं हम बीसवां नंबर क्वेश्चन में दिया कि find the greatest number which divides twenty five, seventy three and ninety seven to leave the same remainder in each case. मतलब बोला कि वैसे सबसे बड़ी, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है, जिसे जो है पच्चीस में डिवाइड करने पर, जिससे सेवेंटी थ्री में डिवाइड करने, नाइन्टी सेवन में डिवाइड करने पर जो है सेम रिमाइंडर बचता है। तो उस कंडीशन में इन तीनों का आपस में डिफरेंस करेंगे तो नाइन्टी फाइव, नाइन्टी सेवन है, नाइन्टी सेवन में ट्वेंटी फाइव को जो है डिफरेंस करेंगे तो कितना आएगा, सेवेंटी टू होगा, ठीक है। नाइन्टी सेवन से सेवेंटी थ्री में जो है डिफरेंस करेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर होगा, और सेवेंटी थ्री में ट्वेंटी फाइव का डिफरेंस करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीनों को आपस में डिफरेंस करने पर जो है इस ये नंबर आया, और इनका जो है डिफरेंस निकालने के बाद इनका HCF निकालेंगे, मतलब सेवेंटी टू का ट्वेंटी फोर और फोर्टी एट तीनों का HCF निकालेंगे, ठीक है। तो HCF आएगा ट्वेंटी फोर, जो कि अब इस क्वेश्चन का यही आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ए में। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन में देखिए what is the greatest number which will divide one hundred ten and one hundred twenty eight leaving a remainder जो है टू इन ईच केस। जब इस तरह के प्रश्न में लिविंग रिमाइंडर दे देगा और ग्रेटेस्ट नंबर पूछ रहा है तो ऐसे प्रश्नों में हम लोग HCF ही निकालते हैं। तो HCF निकालने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले इन दोनों संख्याओं का जो है ईच केस में जो है रिमाइंडर दो बच रहा है, इसका मतलब कि दो को इस नंबर में क्या करते हैं कि सब्ट्रैक्ट करेंगे, डिफरेंस निकालेंगे, तो ये कहा जाएगा वन हंड्रेड एट और एक जो नंबर दिया है वन हंड्रेड ट्वेंटी एट, इसमें भी जो है दो घटाएंगे क्योंकि जो है रिमाइंडर सेम केस में जो है दो बच रहा है। तो इस कंडीशन में यहाँ पर दोनों का डिफरेंस दो सौ से निकालेंगे हम लोग, तो ये हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। तो अब क्या करेंगे, डिफरेंस निकालने के बाद इन दोनों संख्याओं का HCF निकालेंगे, मतलब HCF of one hundred eight और वन ट्वेंटी सिक्स का जो है HCF निकालेंगे तो 18 हो जाएगा, क्योंकि 18 के टेबल से दोनों कट रहा है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न क्या कह रहा है देखते हैं हम लोग। बोल रहा है कि what is the greatest number that will divide three hundred seven and three hundred thirty leaving remainders three and seven. मतलब वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करना है, ठीक है। क्या होगा, जिससे जो है थ्री हंड्रेड सेवन में डिवाइड करने पर थ्री रिमाइंडर बचेगा और थ्री हंड्रेड थर्टी में डिवाइड करने पर सेवन रिमाइंडर बचेगा। इससे ऊपर वाले प्रश्न में जो दिया था सेम जो है रिमाइंडर बच रहा था, तो उसी सेम रिमाइंडर को दोनों में डिफरेंस करेंगे। और यहाँ पर भी क्या करेंगे, और यहाँ पर भी जो है उसी तरह जो है हम लोग डिफरेंस करेंगे। तो पहला जो नंबर दिया हुआ इसमें डिफरेंस करेंगे थ्री का, तो ये आ जाएगा थ्री हंड्रेड फोर, और दूसरा नंबर दिया थ्री थर्टी का, तो इसका जो डिफरेंस जो रिमाइंडर बच रहा है सेवन, इसका डिफरेंस करेंगे तो ये जाएगा थ्री हंड्रेड ट्वेंटी थ्री का। अब उन दोनों का HCF निकालेंगे, ठीक है, थ्री हंड्रेड फोर और थ्री हंड्रेड ट्वेंटी थ्री का, तो थ्री हंड्रेड फोर और थ्री हंड्रेड ट्वेंटी थ्री का HCF निकालेंगे, ठीक है, तो आएगा जो है नाइनटीन, क्या आएगा नाइनटीन, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो option number A is correct होगा।
प्रश्न दिया हुआ कि जो है the least number which when divided by sixteen, eighteen, twenty and twenty five leaves four remainder as remainder in each case but when divided by seven leaves no remainder. तो वो नंबर क्या होगा? सिंपल सा इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना है आपको, जिसमें जो है सोलह से अठारह से ट्वेंटी से और ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करने पर हर केस में जो है फोर रिमाइंडर बचता है। फिर उसी संख्या को सेवन से अगर डिवाइड सेवन से जो है डिवाइड किया जाता है तो उस कंडीशन में रिमाइंडर नहीं बचता है, मतलब कट जाता है। तो ऐसे प्रश्नों को क्या करते हैं कि सिंपल सा जो नंबर दिया गया है जिसे डिवाइड करना किया जाना है उन सभी संख्याओं का LCM निकालेंगे, ठीक है। तो इन सभी संख्याओं का जो है LCM निकालेंगे, ठीक। सबसे पहले हर केस में फोर रिमाइंडर बच रहा था, सबसे पहले इसका LCM निकालेंगे। तो इसका LCM क्या हो जाएगा, सिक्सटीन का जो है फैक्टराइज क्या हो जाएगा टू पर फोर, और एटीन का क्या हो जाएगा टू इन मल्टीप्लाई थ्री स्क्वायर, और ट्वेंटी का हो जाएगा टू स्क्वायर मल्टीप्लाई फाइव, और इसका हो जाएगा फाइव स्क्वायर। LCM के लिए सबसे Highest power लेना है तो टू सब में इसमें है Highest power क्या है टू पर पावर फोर मल्टीप्लाई थ्री का Highest power क्या है थ्री पर पावर टू, और फाइव का जो है सबसे पावर फाइव पर पावर टू, ये इसका LCM हो जाएगा। अगर इसका LCM निकालें, ठीक, तो इसको मल्टीप्लाई करने पर कितना आ जाएगा छत्तीस सौ, मतलब थर्टी सिक्स हंड्रेड। तो हर केस में फोर रिमाइंडर बच रहा है जब इससे डिवाइड किया जाता है। इसका मतलब कि फोर रिमाइंडर को क्या कर दिया जाएगा, जोड़ दिया जाएगा। तो ये जो है नंबर हो गया। तो अब यहाँ पर समझते हैं कि जो है इसी संख्या को जो है सेवन से डिवाइड किया जाता है तो संख्या और भी बन सकती है, इसलिए थर्टी सिक्स हंड्रेड में जो है किसी एक से जो है मल्टीप्लाई करने पर ये संख्या और भी बड़ी बन सकती है, ठीक, जो इसे कट सकती है। और इसमें चार रिमाइंडर हर केस में जो है जोड़ दिया जाएगा क्योंकि जो ये संख्या बड़ी बड़ी बन सकती है। तो इस कंडीशन में जो है जो संख्या बन सकता है इससे बड़ा, तो इसमें यक्स से जो है मान लेते हैं कोई जो है इसका मल्टीपल होगा। अगर एक्स के जगह पर एक रखेंगे तो क्या बनेगा, छत्तीस सौ चार बन जाएगा, ठीक है। अगर एक्स के जगह पर दो रखते हैं तो बहत्तर सौ चार बन जाएगा, ठीक है। एक्स की जगह पर जो है तीन रखते हैं, ठीक, तो देखते हैं यहाँ पर जो है ये सबसे जो है बड़ी संख्या है, मतलब कि एक्स के जगह पर अगर फाइव रखते हैं, ठीक, तो ये संख्या जो है इससे भी कट जाएंगे। तो यहाँ पर ध्यान देना है यहाँ पे कि प्लस चार भी आ रहा है। अगर इसमें जो है सात से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर नहीं बचता है। तो इसका मतलब कि इनमें सात से कटने पर देखते हैं कि जो है ये कट रहा है कि नहीं कट रहा है, तो सात से ये नहीं कटेगा, ठीक। तो इसका जो है और भी मल्टीपल देख लेते हैं, तो मल्टीपल ये बनेगा और चार को जोड़ेंगे तो लगभग हो जाएगा अठारह हज़ार, ठीक है। और चार को जोड़ने पर तो ये बन जाएगा अठारह हज़ार चार, जो कि ऑप्शन नंबर किस में है, तो ऑप्शन नंबर डी में है।
आगे प्रश्न में देखते हैं हम लोग, दिया कि the smallest number which is divided by twelve and sixteen leaves remainder five and nine. यानी वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना है जिसमें बारह से भाग देने पर पाँच शेष बचता है और सोलह से भाग देने पर नाइन शेष बचता है। तो उस कंडीशन में इन जो है नंबर का और रिमाइंडर का जो डिफरेंस निकालेंगे, तो बारह से जो है पाँच का जो है डिफरेंस निकालेंगे तो सेवन बचेगा, और सोलह से जो है रिमाइंडर नाइन का जो है डिफरेंस निकालेंगे, ठीक है, तो उस कंडीशन में भी जो है सेवन डिफरेंस बचेगा। यानी दोनों में डिफरेंस क्या है, सेम आ रहा है। तो उस कंडीशन में ट्वेल्व और सिक्सटीन का जो है स्मॉलेस्ट नंबर पूछ रहा है तो LCM निकालेंगे। LCM निकालने पर इसका जो है कितना आएगा, फोर्टी एट आएगा। फोर्टी एट आ रहा है, इसका मतलब जो रिमाइंडर का डिफरेंस आ रहा है वो सेवन आ रहा है दोनों केस में, तो सेवन इसमें माइनस कर दिया जाएगा, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, फोर्टी वन आ जाएगा, जो कि ऑप्शन किस में है, तो ऑप्शन नंबर बी में है। I hope आपको जो है ये वीडियो पसंद आई होगी, ठीक है, अच्छी लगी होगी। तो आप लोग जो है इस चैनल पर बने रहिएगा और नए नए जो है वीडियोस कंसेप्ट जो है इस चैनल पर मिलते रहेंगे। तो इस चैनल को जो है सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें, ठीक है। धन्यवाद, जय हिंद।